टूनी चिड़िया और गौरी कवि दोनों के पास रहने के लिए कोई ठिकाना नहीं था और उनके पास इतने पैसे भी नहीं थे कि वो किराए का घर अफोर्ड कर सकते। बहुत तलाश करने के बावजूद उन्हें मुनासिब रेट पर कोई घर नहीं मिला। तो गौरी कवि कहती है, टूनी टूनी हमने कितना ढूंढा लेकिन किराए ही इतने ज़्यादा हैं, हम कहाँ से दें। मैंने सोचा है कि अगर हम एक ही घर ले लें तो हम आधा आधा किराया दे देंगे और काम भी मिल बांट कर कर लेंगे। इस तरह से हम दोनों को ही एक दूसरे का सहारा हो जाएगा। तुम क्या कहती हो टूनी? तो टूनी चिड़िया कहती है,
हाँ गोरी कवि, अब हमारे पास इसके सिवा और कोई चारा नहीं है, हमें एक ही घर लेना पड़ेगा। चलो इससे हम दोनों को सहारा ही होगा एक दूसरे का, हम काम भी मिल बांट कर कर देंगे, ये तो बहुत अच्छा है।
यूं वो दोनों एक किराए का घर खरीद लेते हैं जिसमें वो दोनों एक साथ रहते हैं। तो टूनी चिड़िया कहती है,
गोरी बहन, अब हम दोनों एक साथ रहते हैं, हम दोनों को मिल बांट कर काम करना चाहिए। एक दिन खाना मैं बना लूँगी, एक दिन तुम बना लेना। क्या कहती हो गोरी?
तो गोरी कवि कहती है, हाँ हाँ जाहिर है यही तो होगा, एक दिन मैं खाना बनाऊंगी, एक दिन तुम बना लेना, तुम कपड़े धो देना तो मैं इस्त्री कर दूंगी। जाहिर है अब मिल बांट कर ही तो काम करना होगा। आज तो मैं बहुत थक गई हूँ, आज तुम खाना बना लो, मैं कल बना लूंगी। कुछ ही देर बाद टूनी चिड़िया खाना बना कर लाती है। गोरी कवि खाना खाती है तो कहती है, टूनी टूनी तुम्हारे हाथों में तो जादू है जादू, मुझे तो खाना खाकर मज़ा आ गया, इतना मज़े का खाना मैंने तो पहले कभी नहीं खाया। अगले रोज़ गोरी आराम कर रही होती है तो टूनी चिड़िया उसके पास आकर कहती है,
गोरी बहन, गोरी बहन, आज आपके खाना बनाने की बारी है, मुझे ज़रा बाहर काम है, मैं बाहर जा रही हूँ, आप वक्त पर खाना बना लीजिएगा।
खाना बनाने का सुनकर तो गोरी कवि की हवाइयाँ ही उड़ जाती हैं। वो कहती है, टूनी तुम देख नहीं रही मैं कितनी बीमार हूँ, देखो तो सही मेरी कमर में कितना दर्द है, मुझसे तो उठा भी नहीं जा रहा, मैं कैसे खाना बनाऊंगी। ऐसा करो आज तुम ही खाना बना लो, मुझसे तो उठा भी नहीं जा रहा।
गोरी बहन, आपकी तबीयत नहीं ठीक तो आप मुझे पहले ही बता देती, मैं पहले ही खाना बना देती। आपको आराम की ज़रूरत है, कोई बात नहीं, मैं आज भी खाना बना दूंगी, आप आराम करें।
बस टूनी क्या करूं, किसी को तंग करना तो मुझे अच्छा भी नहीं लगता, बस इसीलिए नहीं बताया। तभी टूनी खाना बनाने चली जाती है। देखती जाओ मैं तुम्हारे साथ करती क्या हूँ, तुम ही रोज खाना बनाओगी। बड़ी आई मुझसे खाना बनवाने वाली। फिर टूनी चिड़िया बिरयानी बना कर लाती है। गोरी कवि उसके बिरयानी खाती है तो वो कहती है, टूनी चूनी तुम्हारी बिरयानी में तो जादू है, वाकई तुम बहुत अच्छे खाने बनाती हो, आज तो मज़ा आ गया खाना खाकर। अगले रोज टूनी चिड़िया गोरी कवि के पास कपड़े लेकर आती है।
गोरी बहन, ये मैंने कपड़े धो दिए हैं, अब आज आप ये कपड़े इस्त्री कर दें, मुझे बाहर जाना है, मुझे बहुत से काम करने हैं।
क्या कपड़े इस्त्री कर दूं? लेकिन टूनी, मेरे पंखों में तो आज बहुत दर्द है और मुझे बुलबुल डॉक्टर ने कहा है कि तुमने कपड़े बिल्कुल भी इस्त्री नहीं करने। मैं ये कपड़े इस्त्री नहीं कर सकती।
लेकिन गोरी बहन, हमने तो कहा था कि हम काम मिल बांट कर करेंगे।
हाँ हाँ टूनी, पता है मुझे, हमने यही कहा था, लेकिन अब मैं क्या करूं, मेरे पंखों में इतना दर्द है। टूनी, अब इतनी भी जालिम मत बनो तुम, मुझ बेचारी कवि पर रहम खाओ तुम।
ठीक है गोरी बहन, आप आराम करें, मैं खुद ही ये कपड़े इस्त्री कर दूंगी।
यूं ही कई दिन गुजर जाते हैं और गोरी के बहाने यूं ही चलते रहते हैं। एक दिन टूनी चिड़िया गोरी कवि से कहती है,
गोरी बहन, मुझे किराए के पैसे दे दे, मालिक मकान किराया मांग रहा है। मैंने अपने हिस्से के पैसे ले लिए हैं, बस अब आपके रह गए हैं।
टूनी, तुम्हें तो पता था ना मैं कितना बीमार रहती हूँ, मैंने बाहर जाकर कोई काम भी नहीं किया। अब मेरे पास तुम्हें देने के लिए कोई पैसे नहीं है, मैं तुम्हें किराया नहीं दे सकती हूँ, इस बार तुम ही किराया दे दो।
लेकिन गोरी बहन, अब मैं पूरा किराया कहाँ से दूँ? मुझे पूरा किराया देना होता तो मैं अलग घर ही ना ले लेती। अब मेरे पास पैसे नहीं है पूरा किराया देने के लिए।
आई टूनी, इतनी भी जालिम मत बनो, मुझ बीमार कवि पर रहम खाओ थोड़ा सा। इस बार कहीं से मांग तांग कर तुम किराया दे दो, मैं अगली बार किराया ज़रूर दूंगी तुम्हें। तभी टूनी वहां से चली जाती है। <laughs> देखा कैसा बेवकूफ़ बनाती हूँ मैं सबको, तुम्हें भी बना दिया ना टूनी। इसी परेशानी में टूनी घर से बाहर निकलती है तो उसे लाडो चिड़िया मिलती है। क्या बात है टूनी, तुम कहाँ जा रही हो और बहुत परेशान लग रही हो? तभी टूनी चिड़िया लाडो चिड़िया को सारी बात बताती है। हाँ टूनी, मैंने तो तुम्हें पहले ही बताया था, गोरी कवि के साथ रहना कोई आसान बात नहीं है। मैंने तो तुमसे कहा था कि टुन्ना चिड़ी से शादी कर लो और चली जाओ, आयाशी की ज़िंदगी गुजारोगी, लेकिन तुमने तो मेरी एक नहीं सुनी और आ गई गोरी कवि के साथ रहने के लिए। अभी भी वक्त है, टुन्ना चिड़ी से शादी कर लो और जान छुड़ाओ इस गोरी कवि से, कब तक यूं ही धक्के खाती रहोगी। लाडो चिड़िया की बात सुनकर टूनी चिड़िया कहती है,
तुम ठीक कहती हो लाडो चिड़िया, मुझे पहले ही तुम्हारी बात मान लेनी चाहिए थी। मैं राज़ी हूँ, तुम मेरी टुन्ना चिड़िया से शादी करवा दो।
ये हुई ना बात, बस तुम फिक्र ही मत करो, मैं आज ही जाकर बात करती हूँ, बस तुम तैयारी करो। तभी लाडो चिड़िया वहाँ से चली जाती है। टूनी चिड़िया घर आकर गोरी कवि से कहती है,
गोरी बहन, मैं अब यहाँ आपके साथ नहीं रह सकती हूँ। मैं शादी कर रही हूँ टुन्ना चिड़िया के साथ, वो दूसरे जंगल में रहता है। अब मैं वहीं रहूँगी उसके साथ। अब आपको यहाँ पर अकेले ही रहना पड़ेगा और सारे काम भी खुद ही करने पड़ेंगे।
हाँ हाँ जाओ यहाँ से, मुझे क्या बता रही हो, क्या मैं खाना नहीं बना सकती हूँ? मैं सब कुछ कर लेती हूँ, मैं तो ऐसा ऐसा खाना बनाती हूँ कि सब लोग पंखी चाटते रह जाते हैं। बड़ी आई मुझे बताने, मैं शादी कर रही हूँ, जाओ यहाँ से, जो मर्जी करो, मैं रह लूँगी अकेली।
तभी टूनी चिड़िया शादी कर कर दूसरे जंगल आ जाती है। टूना चिड़ा वाकई ही एक अमीर चिड़ा था, उसका घर भी बहुत खूबसूरत था। टूनी चिड़िया को तो सब कुछ मिल गया था, अब वो अपनी ज़िंदगी से बहुत खुश थी। तो दूसरी तरफ भूख लगी है, क्या करूं, खाना कैसे बनाऊं, मुझे तो खाना भी बनाना नहीं आता। मैंने तो टूनी चिड़िया से कितनी बड़ी बड़ी बातें की थी, लेकिन अब क्या हो सकता है, खाना तो मुझे बनाना ही पड़ेगा। चलो ऐसा करती हूँ, बिरयानी बनाती हूँ। हाय हाय, ये कैसी बिरयानी बनाई है मैंने, बिल्कुल बदमज़ा, मुझसे तो खाई भी नहीं जा रही। उफ अल्लाह, अब मैं क्या करूँ, मैं कैसे खाना खाऊंगी, मुझे तो अब भूखा ही रहना पड़ेगा। मैंने टूनी चिड़िया को कितना तंग किया, कितना सताया, उसके साथ कोई काम भी नहीं करवाया और किराया भी उसे ही पूरा देना पड़ा। मैं वाकई ही बहुत बुरी हूँ, अगर मैं उसके साथ अच्छा सलूक करती तो वो कभी मुझे छोड़ कर ना जाती। टूनी चिड़िया को याद कर कर गोरी कवि रोने लगती है। तो प्यारे दोस्तों, आपको मेरी ये कहानी अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अल्लाह हाफिज़।
टूनी चिड़िया और सोहनी चिड़िया एक ही स्कूल में पढ़ा करते थे। वो दोनों आपस में गहरी दोस्ती थीं। उसी स्कूल में कालू कौवा भी पढ़ता था। उसका पढ़ाई में बिल्कुल भी ध्यान नहीं था। उसका काम पूरा दिन अपने दोस्तों के साथ गप्पे लगाना था। वो सोहनी चिड़िया के मोटापे का बहुत मजाक उड़ाया करता था। उसे जब भी सोहनी चिड़िया नजर आती थी वो कुछ न कुछ जरूर बोलता था।
आई मोटी चिड़िया, जरा आराम से चलो, कहीं जमीन ना टूट जाए।
चलो सोहनी चिड़िया, तुम इनकी बातों में बिल्कुल भी ध्यान मत दो।
मोटी चिड़िया <laughs> मोटी मोटी, जब मैं इस मोटी चिड़िया का मजाक उड़ाता हूँ तो मुझे बहुत मजा आता है। <laughs>
टूनी चिड़िया, मैंने कालू कौवे का क्या बिगाड़ा है? वो जब मुझे देखता है सबके सामने मेरी इंसल्ट करता है, मेरा मजाक उड़ाता है, मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। सोहनी चिड़िया, तुम बहुत अच्छी हो, तुम बिल्कुल भी कालू कौवे की बातों में मत आओ। तुम सिर्फ अपनी पढ़ाई में तवज्जो दो और कुछ बनकर यहाँ से निकलो। अब तो कालू कौवे का रोज़ का मामूल बन गया था। वो अपने दोस्तों के साथ मिलकर रोज़ ही सोहनी चिड़िया को तंग करता था।
अरे मिट्ठू, तुझे पता है मेरे घर में एक बिल्ली है जो बहुत मोटी है। वो हर वक्त खाती रहती है और इतना खाती है और इतनी मोटी है कि वो बैठ भी नहीं सकती। <laughs> और मिट्ठू, तुझे पता है मैं उस बिल्ली को तो प्यार से गोलगप्पा कहता हूँ। <laughs>
सोहनी चिड़िया और टूनी चिड़िया वहाँ से चले जाते हैं। तो मिट्ठू कहता है, यार कालू कौवे, तू इसको इतना तंग ना किया कर, किसी को तंग करना बहुत बुरी बात होती है।
और बस कर तू, मुझे ज़्यादा लेक्चर ना दे, मुझे पता है मुझे क्या करना है और क्या नहीं करना।
कुछ अरसे में उनका स्कूल ख़त्म हो जाता है। टूनी चिड़िया और सोहनी चिड़िया बहुत अच्छे नंबरों से पास होती हैं। यूं ही काफ़ी अरसा गुजर जाता है। एक दिन कालू कौवा रोड पे जा रहा होता है कि उसे एक गाड़ी टक्कर मार के भाग जाती है। कालू कौवा रोड पर जख्मी पड़ा होता है, कोई भी उसे अस्पताल नहीं लेकर जाता। तभी वहाँ पर सोहनी चिड़िया आ जाती है। वो जल्दी से कालू कौवे को अस्पताल पहुँचाती है।
जब कालू कौवे को होश आता है तो उसका दोस्त मिट्ठू उससे मिलने आता है। तो मिट्ठू बताता है कि किस तरह से सोहनी चिड़िया ने उसकी जान बचाई है। डॉक्टर कह रहे थे कि अगर सोहनी चिड़िया कालू कौवे को अस्पताल टाइम पर ना लाती तो कालू कौवे की जान को खतरा हो सकता था। ये सब सुनकर कालू कौवा बहुत शर्मिंदा होता है और जब कालू कौवा ठीक हो जाता है तो वो सोहनी चिड़िया से मिलने उसके घर जाता है। ठीक होकर कालू कौवा सोहनी चिड़िया के घर जाता है और कहता है, सोहनी चिड़िया मुझे माफ़ कर दो, मैंने तुम्हारा बहुत दिल दुखाया है। मेरी तो ये सज़ा होनी चाहिए थी कि तुम मुझे वहीं पर मरता छोड़ देती। <laughs> नहीं कालू भैया, आप रोएं मत, मैंने आपको तभी माफ़ कर दिया था। मेरे दिल में आपके लिए कोई गिला नहीं है। आप बिल्कुल परेशान ना हो, अभी आपकी सेहत बिल्कुल ठीक नहीं है। तुम बहुत अच्छी हो सोनी चिड़िया, लेकिन मैं अपने आप को कभी माफ़ नहीं करूँगा। मुझे हमेशा ये दुख सताता रहेगा कि मैंने तुम्हारे साथ कितना बुरा किया, मुझे माफ़ कर दो।